नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएसआई के रिजल्ट के संबंध में। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा, यूपीएसआई में जो पोस्ट हैं वो पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट निकाली गई हैं, जिसके लिए जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया वो कराया गया था 12 नवंबर से 2 दिसंबर के बीच। ठीक है, 12 नवंबर से 2 दिसंबर, आंसर की 10 दिसंबर को आ गई और आंसर की पर जो आपत्तियां मांगी गई थी उसकी जो डेट दी गई थी वो 16 दिसंबर दी गई थी। उसके बाद आप लोग रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। तो देखिए, इसके रिजल्ट के संबंध में एक सूचना आई है। तो सूचना क्या आई है, आप लोग या तो इधर साइड मिलेगी या फिर इधर साइड मिलेगी, दोनों तरफ में से आप लोगों को कोई सी भी तरफ ये सूचना आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। सूचना है यूपी पुलिस एसआई रिजल्ट, जाने कब आएगा यूपीएसआई परीक्षा के परिणाम, यानी परीक्षा का परिणाम कब आएगा, क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रह सकते हैं, इसके बारे में मतलब पूरी डिटेल के साथ में आज की इस वीडियो के जरिए हम बात करेंगे। ठीक है भाई, पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट है, सबको पता है। और आप लोगों को पता होगा DV/PST के लिए यह भी बोल दिया है कि जो DV/PST के लिए हम लोग बुलाएंगे, यानी जो अभ्यर्थी बुलाएंगे वो मात्र बुलाने वाले हैं बीस हजार। बीस हजार से ऐसा नहीं कसम खा ली इन्होंने, बीस हजार से प्लस भी हो सकते हैं, बीस हजार में माइनस भी हो सकते हैं। ठीक है, लेकिन यानी अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि बीस हजार के आसपास ये लोग बुलाने वाले हैं। तो देखिए, मैं सबसे पहले आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में दे देता हूं। तैंतीस सौ सात वैकेंसी पिछली वैकेंसी में निकाली गई थी, जो दो हज़ार सोलह सत्रह में वैकेंसी आई थी। तो उसमें तैंतीस सौ सात पोस्ट के लिए लगभग छह लाख जो अभ्यर्थी थे, ठीक है, वो एग्जाम में बैठे थे, लगभग छह लाख के समथिंग में। तो उनमें से लगभग जो बुलाया गया था तैंतीस सौ सात पोस्ट के लिए ग्यारह हजार कैंडिडेट को बुलाया गया था और उसमें से मात्र पच्चीस सौ पोस्ट ही फिल हो पाई थी। कहने का मतलब ग्यारह हजार बुलाने के बाद भी आठ सौ पोस्ट खाली रह गई थी। <clears throat> तो क्या बीस हजार लेने पर, बीस हजार कैंडिडेट को बुलाने पर पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट भर जाएंगे? इम्पॉसिबल, असंभव है, नहीं भर सकती किसी भी सूरत में। आप लोग देख लीजिएगा, मैं कह रहा हूं पांच हजार के समथिंग में पोस्ट यहां पर भर पाएंगी बीस हजार लेने के बाद में, क्योंकि भाई दौड़ने की उम्र होती है, हर कोई ऐसा नहीं है कि मतलब दौड़ता ही रहता, उम्र होती है दौड़ने की भी। और एसआई में जितने भी कैंडिडेट होते हैं ना, तो ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो एजिड होते हैं, यानी कि उम्र दराज जिन्हें बोलते हैं, जिनकी उम्र जो है थोड़ी सी ऊपर हो जाती है। ठीक है भाई, तो दौड़ने की उम्र होती है, तो उसे ही लेकर दोस्तों यहाँ पर एक साइट पर रिजल्ट के संबंध में सूचना आई है कि इसका जो रिजल्ट है उसकी सूचना ये है कि इकतीस जनवरी के आसपास की डिटेल बताई जा रही है कि इकतीस जनवरी के आसपास। देखिए, रिजल्ट आने की अभी भी संभावनाएं हैं, ऐसा नहीं है कि रिजल्ट आने की संभावनाएं नहीं है। भले ही चुनाव आप लोगों का दस फरवरी के आसपास है, हो सकता है ये चुनाव शुरू होने से पहले रिजल्ट आप लोगों को दे सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है DV/PST भी आप लोगों की ये कराएं। ठीक है, ये हो सकते ही सारे के सारे समीकरण बनते हैं, ऐसा नहीं कि बिल-, बिल्कुल नहीं बनते। अब ये इनके ऊपर डिपेंड करता है कि कराने के लिए क्या नहीं करा सकते। अब आप लोग कहेंगे कोरोना वायरस चल रहा है और ओमिक्रॉन वायरस चल रहा है, जब 23 लाख कैंडिडेट, ठीक है, यूपी टेट का एग्जाम दे सकते हैं तो 20,000 कैंडिडेट का DVPST नहीं हो सकता? हो सकता है। वो इनके ऊपर डिपेंड करता है कि कराना चाह रहे हैं कि नहीं, ठीक है, कितना समय और आप लोगों का ये खाएंगे।
दोस्तों परीक्षा ऐप के माध्यम से आप लोग अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि परीक्षा ऐप आप लोगों के लिए लाइव क्लास और जो ऑनलाइन टेस्ट है इसकी सुविधा लेकर आए हैं। तो आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके हिसाब से आप लोग इसमें टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं। मान के चलिए दोस्तों आप लोग यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं या फिर ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो भी आप लोग railway, defence, nursing, teaching, banking किसी भी क्षेत्र में आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो इस ऐप के माध्यम से आप लोग ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, ऑनलाइन टेस्ट परचेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम यूपी पुलिस और ग्रुप डी के बारे में बताने वाले हैं। तो यूपी गवर्नमेंट एग्जाम पर आप लोगों को टिक कर लेना है। इसे आप लोग जैसे ही टिक करेंगे, यहाँ पर टिक किया, सेव का ऑप्शन आया, सेव कर लेना है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को ये टेस्ट प्रोवाइड करेंगे, ऑनलाइन कोर्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ऑनलाइन कोर्स, लाइव कोर्स जो है वो ले सकते हैं। टेस्ट की बहुत ही सुविधा है, यहाँ पर आप लोग टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। प्रत्येक का जो सैंपल है टेस्ट का वो फ्री है। लाइब्रेरी भी दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सामान्य ज्ञान, संस्कृत, ठीक है, सभी की यहाँ पर जो सुविधा है वो प्राप्त की मतलब कर दी गई है। तो यूपी कांस्टेबल के बारे में आपको आज की इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि आप लोगों को यूपी कांस्टेबल का टेस्ट खरीदना है तो इस पर आप लोग टिक करिएगा। एक सैंपल के तौर पर फ्री प्रैक्टिस सेट है, इसे आप लोग दे सकते हैं, ठीक है, स्टार्ट कर सकते हैं। और यदि आप लोगों को टेस्ट परचेज करना है तो यहां पर टिक कीजिएगा। यूपी कांस्टेबल का टेस्ट परचेज करना है, रेलवे ग्रुप डी का करना है, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उस हिसाब से आप लोग टेस्ट खरीद सकते हैं। अनलॉक कोर्स पर आप लोगों को नीचे आगे टिक करना है, ठीक है। यहाँ पर ये 299 में यानी कि दो सौ निन्यानवे रुपये में टेस्ट मिल रहा है, लेकिन आप लोग यदि हमारे प्रोमो कोड का इस्तेमाल करेंगे तो ये आप लोगों को फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट देंगे। हमारा प्रोमो कोड है P U B L I C public fifty. जैसे ही आप इसे अप्लाई करेंगे तो ये मात्र आप लोगों को जो टेस्ट है वो वन फोर नाइन यानी कि एक सौ उनचास रुपये का पड़ेगा। तो ऐसे ही आप लोग ग्रुप डी का भी टेस्ट खरीद सकते हैं, किसी का भी हमारे प्रोमो कोड का इस्तेमाल कर टेस्ट आप लोग यहाँ से खरीद सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं।
देखिए UP police SI result 2021 जाने कब आएगा यूपी पुलिस एसआई परीक्षा के परिणाम, देखें क्वालिफाइंग मार्क्स, ठीक है, बड़ी अपडेट है। जल्दी उत्तर प्रदेश पुलिस यानी कि UPSI result का इंतजार खत्म होने वाला है। पचानवे सौ चौंतीस पदों की भर्ती के लिए परिणाम जल्द ही यूपी पीबी पीबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे। उम्मीदवार यहां संभावित रिजल्ट व अपकमिंग इवेंट चेक कर सकते हैं इस ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है भाई, जल्द जारी किए जाने वाला है, ठीक है। थोड़ा सा इसमें मैं और आगे आता हूं, बार बार एक ही लाइन को क्यों पढ़ें। यदि आप भी जानना चाह रहे हैं कि यूपी पुलिस एसआई रिजल्ट कब तक आएगा तो यहां पर आप लोगों को बताया गया है कि इस भर्ती को रिजल्ट मतलब इस भर्ती का जो रिजल्ट है, ठीक है, रिजल्ट डेट को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यह परिणाम जल्द जारी होने वाला है।
उम्मीदवार 31 जनवरी तक परिणाम आने की उम्मीद कर सकते हैं। कब तक की उम्मीद की गई है? 31 जनवरी बताई गई है कि 31 जनवरी तक परिणाम आने की उम्मीद आप लोग कर सकते हैं इसकी। ऐसा नहीं कि 100 परसेंट रिजल्ट आ ही जाएगा, लेकिन संभावना है रिजल्ट आने की, संभावनाएं अभी भी रिजल्ट आने की हैं, ऐसा नहीं है कि रिजल्ट नहीं आ सकता। अब ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वैकेंसी चुनाव के बाद लेना ले जाना चाहते हैं या फिर चुनाव से पहले इसे खत्म करना चाह रहे हैं। ठीक है, अब एक कंडीशन इसमें यह हो सकती है कि अभी इसमें सात लाख बासठ हजार कैंडिडेट शामिल हैं और इनको वोट भी लेनी है आप लोगों से। इस मीडिया रिपोर्ट से अलग हटके हम बात करें तो ठीक है, क्योंकि ये तो मीडिया रिपोर्ट हो गई, इन्होंने तो बता दिया कि इकतीस तारीख तक आएगा, लेकिन हम अपने दिमाग से जो बात कर रहे हैं इसमें सात लाख बासठ हजार कैंडिडेट हैं, है ना। तो यदि इनको चुनाव अपना बनाना है, चुनाव बनाने के चक्कर में ही है ये, तो चुनाव बनाना है तो ये रिजल्ट आप लोगों का रिलीज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? अगर रिजल्ट आउट कर दिया तो बीस हजार ही तो कैंडिडेट रह जाएंगे, बाद बाकी तो सब बाहर हो जाएंगे ना, सात लाख चालीस हजार के आसपास बाहर हो जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे में क्या होगा? ऐसे में फिर आपको पता है कि जो बैलेंस है वो डगमगाता है, जिसका वोट करने का मन भी होगा तो वो नहीं करेगा। ठीक है, तो अभी अभी किसी को ये तो पता ही नहीं है कि मेरा आएगा नहीं आएगा, मेरा आएगा नहीं आएगा, कोई सौ परसेंट तो है ही नहीं, चाहे उसके डेढ़ सौ ही क्यों ना सही परसेंट सही, ठीक है, उसको भी पता नहीं कि उसका आएगा नहीं आएगा। ठीक है, इतनी ज्यादा वैसे अनिश्चितता नहीं होगी, डेढ़ सौ वाले का तो हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। यहां तक भी कहूं एक सौ बीस से ऊपर जिसके भी मार्क्स हैं उसका तो आएगा ही आएगा, इसमें कोई भी दोहराई वाली बात नहीं है। कितने क्वेश्चन कट सकते हैं, दो चार छह, है ना, लेकिन 120 वाला अगर इजी शिफ्ट वाला हुआ तो वो नीचे भी जा सकता है, और 110 वाले का भी नंबर ऊपर आ सकता है अगर उससे 10-5 सवाल उसकी शिफ्ट हार्ड हुई और उसे 10-5 सवाल का नॉर्मलाइजेशन मिल गया तो वो भी आ सकता है। ऐसी बात नहीं है कि इसमें और जो नीचे वाले लोग हैं उनका नंबर ही नहीं आएगा। ठीक है, अब आप लोगों ने देखा होगा पिछली जो लिस्ट थी वो दो सौ बावन पर रह गई थी। आप लोग कहेंगे पिछली लिस्ट में 50% यानी 2016 वाली जो भर्ती है उसमें 50% क्वालिफाई था और 50% ओवरऑल था, तो ओवरऑल यहाँ पर भी 50% ही है और 50% की जगह यहाँ पर कितना है 35%। आप लोग कहेंगे पिछली बार का जो पेपर आया था वो थोड़ा टफ आया था, अब की बार का जो है थोड़ा सा ईजी आया, कितना फर्क पड़ सकता है? ठीक है, कितना फर्क पड़ सकता है दो सौ बावन। और पिछली बार भी पेपर ठीक ठाक लीक हुआ था, ऐसी बात नहीं है, पेपर यहाँ भी लीक हुआ है, पेपर वहां भी लीक हुआ, मेरिट वहां जब भी दो सौ बावन ही गई थी। ठीक है, तो यहाँ की जो मेरिट है हद से हद मैं कहूँ दो सौ पैंसठ के आसपास रह जाएगी, इससे ऊपर मेरिट नहीं जाएगी, आप लोग देख लेना। ठीक है, दो सौ पैंसठ जिसके फिलहाल के दौर में बन रहे हैं और उसे नॉर्मलाइजेशन में और मिल जाते हैं तो मामला उसका पार हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो सारी बातें रिजल्ट आने पर ही क्लियर होंगी, लेकिन एक आंकलन बता दिया मैंने, दो सौ पैंसठ के आसपास, 260 से ऊपर रहेगी और दो सौ पैंसठ के आसपास जनरल रह जाएगी, 260 के आसपास तुम देख लेना कि ओबीसी आ जाएगी, 255 के आसपास लगभग लगभग एस सी मतलब एस सी आ जाएगी और 250 के आसपास आ जाएगी एस टी। यही मतलब मानक बनेंगे, यहीं के अराउंड फिगर में आप लोगों के जो रिजल्ट है वो रहने वाला है, ठीक है। क्योंकि इसमें अभी आप लोगों के मार्क्स और भी ऐड होंगे। अब 120 वाले को पता नहीं है कि उसके कितने, 110 वाले को पता नहीं, अब आपके 110 नहीं, 10 नहीं रहे, अब आपके मार्क्स हो गए नॉर्मलाइज, पता नहीं किसको घाटा होने वाला है किसको फायदा होने वाला है। तो ये तो रिजल्ट आप लोगों का सेट हो गया, कभी भी किसी भी वक्त जारी किया जा सकता है, रिजल्ट तैयार है। अब ये चुनाव की वजह से नहीं कर रहे हैं या फिर अपना कोई इनका निजी मामला है उसकी वजह से जारी नहीं कर रहे, तो ये एक अलग बात हो गई। लेकिन जो यहाँ पर जो मीडिया रिपोर्ट्स ने दिखाया है कि संभावना जो आने की है, ठीक है, यूपी पुलिस एसआई के परिणाम को देखिए, यहाँ पर दो संभावना यहाँ पर घोषित की गई हैं। ये देखिए संभावित तिथि या समय देखिए जनवरी 2022 के अंत तक या फिर फरवरी 2022 के पहले सप्ताह तक जारी होने की संभावना। यहाँ पर मैं नहीं कह रहा भाई, ये मीडिया रिपोर्ट्स कह रही है, ठीक है। तो ये मीडिया रिपोर्ट्स बता रही है कि इसका जो रिजल्ट है ना, इसकी दो संभावनाएं, या तो ये 31 तारीख तक आ जाएगा या फिर ये जाएगा फरवरी के प्रथम सप्ताह में। तो ये अपडेट थी जो मैंने आप लोगों को दिखा दी है, ठीक है भाई। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए और लगता है कि हाँ ये अपडेट जेन्युइन हो सकती है, वास्तविक हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.